यूट्यूब से ही डोमिनो स्टाइल में पिज़्ज़ा बनाने की रेसिपी मिली और यीस्ट डालकर मैंने ये पिज़्ज़ा का डो बनाया था। अब ये पिज़्ज़ा डो से कैसा मेरा पिज़्ज़ा बना है ये तो एंड में पता चलेगा। पूरे इंस्ट्रक्शंस प्रॉपर फॉलो करके मैंने बनाया है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस तो है ही कि अच्छा ही बनेगा। सो अपने मन के सारे वेजीज़ और खूब सारा चीज़ डालकर इसे मैंने माइक्रोवेव में कुछ बीस मिनट के लिए डाला था और फिर जो रिज़ल्ट देखा, देखिए भाई क्या पिज़्ज़ा बना है। ऐसा पिज़्ज़ा जब बनता है ना तो कटर से काट के इसका शेप बिगाड़ने का मन नहीं होता, तो इसलिए आज मैंने सीज़र यूज़ की है इस पिज़्ज़ा को बनाने के लिए। भाई ज़्यादा दिखावा नहीं कर रही हूँ, लेकिन डोमिनोज से भी अच्छा मेरा पिज़्ज़ा बना था, सच में।